Hello everyone, IPM score booster series में आप सभी का स्वागत है। आज इस सेशन में हम logical reasoning के एक ऐसे टॉपिक को लेने वाले हैं और रादर उस टॉपिक से एक ऐसा सेट डिस्कस करने वाले हैं जो आपके लिए बिल्कुल नया होगा। उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के तरीके और उसके अराउंड जो अप्रोच है वो आपको बहुत कुछ नई चीजें सिखा के जाएगा। स्टार्ट करते हैं सेशन को। इस सेशन को लाइक जरूर करना और पूरे ध्यान से इस सेशन को समझने की कोशिश करना कि है क्या और हम क्या समझने वाले हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं बात कर रहा था coding and decoding की। Coding and decoding नया नहीं होगा आपके लिए, बट आज इसमें जो मैं सेट डिस्कस करूंगा ये आपके लिए बिल्कुल नया सेट होगा, है ना। मैं आपका logical reasoning mentor Raghavendra Dwivedi. आज इस सेट को सबसे पहले समझने की बात है कि भाई ऐसा क्या इसमें नया है जो मैं इतना बार-बार बोल रहा हूं कि इसमें नया अप्रोच है, नई चीजें हैं। डेफिनेटली आपको नयापन इसमें फील होगा। यहाँ पे तीन इक्वेशंस गिवन है बेसिकली, जैसे अर्थ, स्टार, मून, इनके कोड गिवन है, है ना। Mars, Venus, Mercury, Jupiter, Sun, Saturn, इनके रिस्पेक्टिवली इक्वेशंस में कोड गिवन है। You have to identify the logic, एक पर्टिकुलर वर्ड किस लॉजिक से इन्होंने डिकोड कर रखा है। अब ये आसान नहीं होते हैं, जनरली ये टाइम कंज्यूमिंग क्वेश्चंस होते हैं। यहाँ पे दिक्कत इन क्वेश्चन के साथ ये रहती है कि कोई भी एक वर्ड ऐसा नहीं मिलेगा जो रिपीट हो रहा हो, मतलब हर एक वर्ड बिल्कुल अलग है। तो common word common code method से आप इनका पता कर ही नहीं सकते, ठीक है। वैसे भी जो क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं यहाँ पे इन्होंने नंबर का कोड पूछा है, नंबर इनमें कहीं भी नहीं है। सेकंड क्वेश्चन में इन्होंने एस्टेरॉइड का कोड पूछा है जो कि इनमें कहीं है भी नहीं। सो, क्या करें, हर एक वर्ड एक स्पेसिफिक लॉजिक से इन्होंने डिकोड कर रखा होगा, कोड कर रखा होगा, उसको हमें डिकोड करना पड़ेगा, ठीक है। तो वो लॉजिक क्या होगा, अब इसके बारे में हम बात करते हैं, बहुत ध्यान से समझना। अर्थ, स्टार, मून थ्री वर्ड है, ये तीन अलग उनके कोड हैं। हमें ये नहीं कंफर्म है कि जिस ऑर्डर में ये वर्ड है अर्थ, स्टार, मून, उस ऑर्डर में ये कोड है क्या, Z four at the rate, L four at the rate, Z five and percent, ये उस ऑर्डर में है नहीं, हमें नहीं पता, ठीक है। कैसे करें इनको अप्रोच, हमेशा ध्यान रखना थोड़ा आसान रहेगा अगर आप कोड से वर्ड की तरफ डिकोड करने की प्रोसेस रखेंगे। कैसे, देखो किसी एक पर्टिकुलर को आप पकड़ लो, जैसे यहाँ पे आप देखेंगे अलग-अलग इक्वेशंस में एट द रेट और एंड परसेंट, ये दो अलग सिंबल्स यूज हो रहे हैं।
तो जब भी इस तरह से बात हो कि भाई दो अलग अलग सिंबल चल रहे हो, तो अक्सर ऐसा होता है कि वर्ड में जितने अल्फाबेट्स हैं वो या तो इवन होंगे या ऑड होंगे। जैसे अर्थ में फाइव है, ऑड अल्फाबेट है, स्टार में इवन अल्फाबेट है फोर, मून में भी फोर है, इवन अल्फाबेट है। तो वर्ड में जो अल्फाबेट का काउंट है वो या तो इवन होंगे या ऑड होंगे। दो डिवीजन हो गए। इसके बेस पर ही ये जो सिंबल है उनका डिवीजन आपको मिलेगा कहीं ना कहीं, या फिर वर्ड वॉवेल से स्टार्ट हो रहा है या कॉन्सोनेंट से हो रहा है, इसके बेस पर भी आप चेक कर सकते हैं। और अगर दो से ज्यादा अलग सिंबल होते तो उसकी कहानी कुछ अलग होती है ना। फिलहाल दो सिंबल्स हैं, तो जो मैंने आपको सजेस्ट किया है कि कहीं ना कहीं आपको मिलना चाहिए लॉजिक सिंबल को डिकोड करने के लिए। सिंबल को डिकोड करने के लिए आप ये चेक कर लिया करें कि नंबर ऑफ लेटर्स या तो वर्ड में इवन होंगे या फिर ऑड होंगे, या कोई और भी लॉजिक हो सकता है। इस लॉजिक को पहले देखो क्या ये काम कर रहा है। अर्थ में फाइव है, ऑड है, इवन इवन। अगर इस तरह से चल रहा है तो हमने एक चीज चेक करी कि फर्स्ट इक्वेशन में एक वर्ड ऑड का है, दो इवन के हैं, तो यहाँ एक सिंबल एंड परसेंट और दो एट द रेट है। तो हमें लगा कि इवन अल्फाबेट जिस वर्ड में है उनके लिए एट द रेट यूज कर रहे हो। अब इस चीज को कंफर्म करेंगे हम बाकी बचे हुए इक्वेशन से, है ना। तो रिमेनिंग इक्वेशन सिर्फ इस चीज को कंफर्म करने के लिए आपको गिवन रहती है। Is that fine? तो यहाँ पे देखा मार्स में फोर है, वीनस में फाइव है, मर्क्यूरी में सेवन है, तो इवन ऑड ऑड, इवन एक है, तो यहाँ एक एट द रेट है और दो एंड परसेंट है। तो ये चीज अब कंफर्म हो गई कि इवन के लिए इन्होंने एट द रेट यूज करा है, इवन के लिए इन्होंने एट द रेट यूज किया है और ऑड के लिए इन्होंने एंड परसेंट यूज किया है। ये चीज कंफर्म होगी, ठीक है। अब हमें ये देखना है कि ऐसा कौन सा वर्ड है जो मैप कर पा रहा हो। तो कहीं ना कहीं आप इस चीज को देख सकते हो कि जेड फाइव एंड परसेंट, ये एंड परसेंट एक है और यहाँ ऑड एक है, तो ये अर्थ जो है, अर्थ का कोड होना चाहिए जेड फाइव एंड परसेंट। ये क्लियर हो गया है किस बेस पे, इसके बेस पे, है ना। अब यहाँ पे हमने देखा कि भाई एंड परसेंट का तो हमें कोड पता चल गया। अब रिमेनिंग क्या है हमारे पास, एक नंबर और एक लेटर। तो नंबर का कोड कैसे होगा, अब इस पे बात कर लेते हैं। जनरली नंबर का कोड कैसे मिलता है, नंबर अलग-अलग तरीके से मिल सकते हैं। नंबर के कोड में कितने अल्फाबेट हैं वर्ड में, उनका काउंट हो सकता है। किसी पर्टिकुलर अल्फाबेट की प्लेस वैल्यू हो सकती है, किसी पर्टिकुलर अल्फाबेट की, जैसे अर्थ है, अर्थ में किसी पर्टिकुलर अल्फाबेट के अपोजिट अल्फाबेट की प्लेस वैल्यू हो सकती है। So there are There are so many logics, but हमारे यहाँ अभी हाल फिलहाल क्या काम कर रहा है वो चीज ये है कि अर्थ में फाइव अल्फाबेट है तो फाइव उसका कोड है। सिमिलरली मून और स्टार में फोर फोर है तो दोनों जगह। अब ये नहीं पता कि four at the rate four at the rate तो यहाँ पर भी आ रहा है, तो स्टार का कोड इन दोनों में से कौन होगा या मून का कौन होगा ये नहीं पता। तो आगे अल्फाबेट के बेस पर हम इन दोनों में से डिसाइड कर लेंगे। फिलहाल हमें ये पता करना है भाई अर्थ में ऐसा क्या था जो फाइव से रिलेट कर रहा है, भाई नंबर ऑफ अल्फाबेट, सीधी सी बात है। क्या रिलेट कर पा रहे हैं, नंबर ऑफ लेटर्स, है ना, number of letters in the world. ये चीज हमारी मिल रही है। जैसे अर्थ में फाइव थे तो फाइव मिल रहा है ये आप, और देखो मार्स में फोर है, वीनस में फाइव है, मर्क्यूरी में सेवन है, तो फोर फाइव सेवन रिस्पेक्टिवली आप बोल सकते हो। जैसे मार्स का फोर है तो Z four at the rate ये मार्स का कोड हो जाएगा, वीनस का क्या है फाइव तो वी फाइव एंड ये हो जाएगा। इस तरह से आप अब क्लियर हो गए हो। लेकिन जो लेटर है वो कैसे बना उस चीज को और पता करना पड़ेगा, क्योंकि, क्योंकि जो आपको यहाँ वर्ड दिए हैं वो बिल्कुल अलग हैं। So you have to identify the logic of symbol, number और लेटर्स सेपरेटली। अब देखो लेटर के कोड में आप देखेंगे उसी चीज को देख लो, ये हमें तो डेफिनेट पता है ना कि अर्थ का कोड है ये। अब अर्थ में ऐसा कौन सा लेटर है जो जेड से रिलेट कर रहा है, ऑब्वियस है अर्थ में ऐसा कौन सा लेटर है जो जेड से रिलेट कर पा रहा है, है ना। तो आप देखेंगे कि जो सेकंड अल्फाबेट है ए, उसका ऑपोजिट है जेड। क्या ये चीज बाकी में भी है? तो सेकंड अल्फाबेट टी, यहां पे थोड़ा करेक्शन है एक पर्टिकुलर उसमें कोड में, ये जेड की जगह वी है बेसिकली। क्वेश्चन में थोड़ा सा अपडेट यहाँ पे लगेगा, है ना। This is V basically, this is V not Z, है ना। मिसप्रिंट हो गया यहाँ किसी कारण से, उस चीज को मैंने यहाँ पे करेक्ट कर दिया। अब इस क्वेश्चन को समझना है। अच्छा, ये बुकलेट में जो मेरा है वो वहां पे लिखा हुआ है, टाइपिंग टाइपो एरर हो गया, दैट्स वाई यहाँ पे वी है बेसिकली। तो जो वर्ड का पहला अल्फाबेट है ई, ई का ऑपोजिट यहाँ पे भी आ रहा है। इसी तरह से आप देखेंगे कि वर्ड का पहला अल्फाबेट एस है, तो लेकिन एस का इन दोनों में से कुछ अपोजिट मिल नहीं रहा है। एस का क्योंकि एच होता है, एच यहाँ पे है नहीं। बट आप देखेंगे कि यहाँ जेड है और एल है, तो यहाँ स्टार में ए का अपोजिट जेड है और मून में ओ का अपोजिट लेटर एल है। तो एक सिमिलैरिटी क्या मिल रही है, किसी पर्टिकुलर लेटर का अपोजिट मिल रहा है, लेकिन हर केस में वो अलग-अलग हो रहा है, तो ऐसा क्यों है? तो इस चीज को चेक करने के लिए हमने बात करी कि यार यहाँ पे हमने देखा कि ई का अपोजिट we है, है ना, और यहाँ ए का अपोजिट जेड है और यहाँ ओ का अपोजिट एल है, तो ऐसा क्यों हो रहा है? तो लॉजिक ये देखने पे पता चला कि वर्ड का जो फर्स्ट वॉवेल है उसका अपोजिट इन्होंने लिया है। तो इस वर्ड का फर्स्ट वॉवेल ई है तो ई का अपोजिट वी है। स्टार में फर्स्ट वॉवेल ए है, वैसे तो थर्ड अल्फाबेट है वैसे, और देखा जाए तो फर्स्ट वॉवेल है इसका ए। मून में फर्स्ट वॉवेल ओ है, तो रिस्पेक्टिवली फर्स्ट वॉवेल के अल्फाबेट यहाँ पे एज अ अपोजिट ले लिए। दूसरे क्वेश्चन से कर सकते हो, जैसे मार्स में, अब आपको मैंने बताया था मार्स में फोर अल्फाबेट है तो फोर वाला कोड ये जा रहा था। देखो मार्स में अल्फाबेट ए फर्स्ट वॉवेल हो रहा है, ए का अपोजिट जेड। वीनस में ई, मर्क्यूरी में ई दोनों में है, लेकिन इसमें फाइव था तो फाइव वाला जाएगा, ई का अपोजिट we यहां पर भी है, मर्क्यूरी में ई का अपोजिट यहां पर भी, भी है। तीसरे क्वेश्चन में भी इस चीज को कंसिडर कर सकते हो, जैसे जुपिटर में भी फर्स्ट वॉवेल यू है, सन में भी फर्स्ट वॉवेल यू है, लेकिन सन में तीन अल्फाबेट है, तो नंबर ऑफ अल्फाबेट के बेस पर सन का कोड क्या था, ये वाला था, है ना। तो यू का अपोजिट एफ यहां पर भी मिल रहा है, जुपिटर में यू का अपोजिट एफ यहां पर भी मिल रहा है। सैटर्न में फर्स्ट वॉवेल ए है, सैटर्न में कितने one two three four five six, तो सिक्स वाला कोड ये वाला मिल रहा है, है ना, सैटर्न में ये वाला, बात समझ रहे हैं ना, पक्का। तो यहाँ पे ए का अपोजिट जेड मिल रहा है, मतलब कंफर्म हो रहा है लॉजिक कि जो लेटर्स हैं कोड में, कोड में जो लेटर्स हैं वो कैसे मिले हमें, first vowel of the word. अब वो वॉवेल किसी भी प्लेस पर हो, पहले पे लिखा हो, दूसरे पे लिखा हो, तीसरे पे लिखा हो, लेकिन वर्ड में वो फर्स्ट है वॉवेल आ रहा है, अंडरस्टूड है ना। जैसे अर्थ में फर्स्ट वॉवेल पहले पे ही है, स्टार में फर्स्ट वॉवेल थर्ड पे लिखा है, मून में फर्स्ट वॉवेल सेकंड पोजीशन पे लिखा है। इस तरह से हमें समझना है। तो हमारे पास लॉजिक आ चुके हैं कि सिंबल को किस तरह से हमें डिकोड करना है। सिंबल को ऐसे देखना है कि <clears throat> वर्ड में जितने लेटर हैं वो अगर इवन है तो एट द रेट और ऑड है तो एंड परसेंट। नंबर कैसे लिखना है, जितने नंबर ऑफ लेटर वर्ड में वही उसका कोड बन जाएगा। और लेटर कैसे लिखना है, जो कोड में लेटर पार्ट है वो first vowel of the word, उसका अपोजिट लिखना है, opposite of first vowel of the word, है ना, उसका अपोजिट करना है। तो अब देखो जैसे नंबर का हमें पता करना है कि नंबर का कोड क्या होगा, तो नंबर के लिए हमें तीन चीजें आ रही हैं कहीं भी, पहला है अल्फाबेट, दूसरा है नंबर, तीसरा है सिंबल। तो अल्फाबेट कैसे आया, अल्फाबेट से हमने देखा कि फर्स्ट वॉवेल का अपोजिट लिखना है, तो नंबर में फर्स्ट वॉवेल कौन है, यू, तो यू का अपोजिट क्या आएगा, एफ। फिर दूसरा क्या आ रहा है भाई, नंबर आना चाहिए, तो नंबर आता कैसे है, नंबर जितने अल्फाबेट हैं इस वर्ड में कितने हैं, सिक्स अल्फाबेट है, तो सिक्स उसका नंबर कोड हो जाएगा। लास्ट में सिंबल आ रहा है, तो सिंबल कैसे आएगा, यहाँ पे देखा हमने कि इवन है तो एट द रेट, ऑड है तो एंड परसेंट, तो one two three four five six, even है तो इवन के लिए एट द रेट कर देंगे, तो F six at the rate ये नंबर का कोड हो जाएगा, F six at the rate respectively option C.
इसको डिकोड किया, अलग-अलग चीजों के कोड पता चले कैसे डिकोड हो रहा है, और उसका हमने यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व करना चालू किया। अब क्वेश्चन सेकंड भी इसको देख लेते हैं कि एस्टेरॉइड का हमें आंसर बताना है। अब समझना वही चीज कि यहाँ पर भी इसके कोड में तीन चीजें होंगी। तीन चीजों में पहला रहेगा अल्फाबेट। अल्फाबेट को कैसे डिकोड करना है, वर्ड का फर्स्ट वॉवेल जो है उसका अपोजिट ले लो। इसमें फर्स्ट वॉवेल कौन है, ए ही फर्स्ट है, वही वॉवेल है, और ए का अपोजिट आ जाएगा यहाँ पे जेड। नंबर कैसे आना है, जितने अल्फाबेट है उतना ही काउंट लिख दो, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, तो 9 हो जाएगा। सिंबल लिखना है, क्योंकि ऑड नंबर है तो ऑड के लिए एंड परसेंट यूज करना है, तो जेड नाइन एंड परसेंट ये आंसर हो जाएगा। <clears throat> ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा as a correct answer. Is that fine? I hope ये पूरा पूरा सेट आपको नया लगा होगा और इसमें आपने चीजें सीखी होंगी। सो लाइक जरूर करना इस वीडियो को एंड क्या अच्छा लगा कमेंट जरूर करना। SuperGrads यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना रेगुलर अपडेट के लिए। Take care and bye bye.